Hello friends, welcome to GK Nice. Friends, इस वीडियो में भी हम टॉप ट्वेंटी सामान्य ज्ञान से मिक्स क्वेश्चन देखेंगे। यूपी पुलिस के लिए बेहद ही इंपॉर्टेंट है। तो फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर पहला है, भारत और पाकिस्तान के बीच की सीमा को किस नाम से जाना जाता है? तो रेड क्लिफ रेखा के नाम से जाना जाता है भारत और पाकिस्तान के बीच की सीमा सीमा को, जो उन्नीस सौ पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को स्थापित की गई थी सर सी जे रेडक्लिफ के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए और इस वीडियो को अंत तक देखिए क्योंकि इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वाटरलू का संबंध किससे है? नेपोलियन से। जी हाँ, वाटरलू एक स्थान है जो नीदरलैंड में है और वाटरलू का एक युद्ध युद्ध हुआ था जो नेपोलियन का अंतिम युद्ध था और वह युद्ध अट्ठारह सौ पंद्रह ईस्वी में लड़ा गया था, जो नेपोलियन का अंतिम युद्ध था। तो वाटरलू का संबंध नेपोलियन से है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व पर्यावरण दिवस कब मनाया जाता है? बेहद ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, काफ़ी एग्जाम में क्वेश्चन आ चुका है। पाँच जून को, यहाँ पाँच जून को मनाया जाता है विश्व पर्यावरण दिवस। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के सबसे पुराने अर्धसैनिक बल असम राइफल्स की स्थापना कब की गई थी? 1835 में की गई थी। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, असम राइफल्स की स्थापना 1835 में की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फार्मोसा किस देश का पुराना नाम है? ताइवान का। जी हाँ, ताइवान का पुराना नाम फार्मोसा है और ताइवान की राजधानी ताइपे है और मुद्रा की बात की जाए तो ताइवान डॉलर है, ताइवान की मुद्रा। तो ताइवान डॉलर ही है ताइवान की मुद्रा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, टेस्ट क्रिकेट में छः गेंदों का ओवर कब से प्रारंभ हुआ? उन्नीस सौ ईस्वी से। जी हाँ, उन्नीस सौ ईस्वी में छः गेंदों का ओवर फेंका गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, केंद्रीय पर्यावरण इंजीनियरिंग अनुसंधान संस्थान कहाँ पर है? नागपुर में। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, नागपुर में। और मौसमी अनुसंधान केंद्र भी नागपुर में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पंडित रविशंकर किस वाद्यांश से संबंधित है? सितार से। व्याख्याते बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो पंडित रविशंकर का जो संबंध था सितार से था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वन अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है? देहरादून में। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, देहरादून में दो अनुसंधान संस्थान है, वन अनुसंधान संस्थान हो गया, दूसरा पेट्रोलियम अनुसंधान संस्थान भी देहरादून में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, काफ़ी एग्जाम में क्वेश्चन आ चुका है, अर्जुन अटवाल किस खेल से संबंधित है? तो बिलियर्ड्स। जी हाँ, बिलियर्ड्स से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वायुसेना के परीक्षण कमांड का मुख्यालय कहाँ है? तो ये बेंगलुरु में है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बेंगलुरु में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत रत्न से सम्मानित होने वाली पहली महिला कौन है? तो इंदिरा गांधी थी भारत रत्न से सम्मानित होने वाली पहली महिला। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हीरविनिया किस देश की मुद्रा है? तो यूक्रेन की। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, हीरविनिया यूक्रेन की मुद्रा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रसिद्ध वृंदावन गार्डन कहाँ स्थित है? कर्नाटक मैसूर में है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन, वंदे मातरम को राष्ट्रीय गीत की गीत के रूप में किस तिथि को स्वीकार किया गया था? 26 जनवरी 1950। जी हाँ, वंदे मातरम को राष्ट्रीय गीत के रूप में 26 जनवरी 1950 को स्वीकार किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत की पहली मिसाइल विभेदी पनडुब्बी कौन सी है? तो I N S Sindhu Shastra. जी हाँ, ये भारत की पहली मिसाइल विभेदी पनडुब्बी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है बेहद ही, स्वर्गीय राजीव गांधी का जन्म दिवस 20 अगस्त को किस रूप में मनाया जाता है? तो सद्भावना दिवस। बहुत ही इंपॉर्टेंट दिवस है ये। 20 अगस्त को सद्भावना दिवस मनाया जाता है और राजीव गांधी के जन्म दिवस पर मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एबिसियान सॉरी एबिसियानिया किस देश का पुराना नाम है? तो इथोपिया का। इंपॉर्टेंट है और इथोपिया की मुद्रा बिर है। इथोपिया की मुद्रा बिर है और ये एबिसिनिया देश का पुराना नाम है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रीय पंचायत राष्ट्रीय पंचायत कहाँ की संसद को कहा जाता है? तो नेपाल। जी हाँ, नेपाल की संसद को कहा जाता है राष्ट्रीय पंचायत। नेक्स्ट है, प्रसिद्ध दिलवाड़ों का मंदिर कहाँ अवस्थित है? तो माउंट आबू पर, और ये जैनियों का मंदिर है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये कि दिलवाड़ों का मंदिर कहाँ पर है? तो राजस्थान के माउंट आबू पर्वत पर है और जैनियों से संबंधित है। तो फ्रेंड्स, अगर वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक करना, शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना।